प्यारे विद्यार्थियों, इस क्वेश्चन पेपर को बताने से पहले, टेंथ क्लास का पेपर है इंग्लिश का ये 2022 के लिए, तो इसको बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना ज़रूर ज़रूरी समझूंगा और उस चीज़ को आप ज़रूर समझ लें, ताकि जो बच्चे डर रहे हैं कि एग्ज़ाम में कैसे पास होंगे, क्या होगा, तो उसके लिए घबराने की आवश्यकता नहीं। मैं आपको जो चीज़ दिखा रहा हूँ उसको देखिए ध्यान से। पहला जो है आपको ये वाला मॉडल पेपर आपके पास सभी के पास है ऑलरेडी, बोर्ड ने जारी किया था ये मॉडल पेपर, और इसको मैंने सबसे पहले चैनल पे डाला था सॉल्व करके। आपके सारे सब्जेक्ट डाले थे, आपने ये पढ़ा भी होगा। ये वाला पैसेज जो है, at first sight silence would seem to be the essence of non communication वाला पैसेज है, और इसमें सारे के सारे जो है आंसर्स मैंने आपको बताए हैं, ठीक है ना। इसमें हर आंसर्स को आपको जो है कंप्लीट कराया गया, हर चीज़ को कंप्लीट कराया गया पूरा का पूरा। आप देख चुके होंगे इन क्वेश्चंस को, और इसमें जितने भी लेटर राइटिंग थे इन सभी को करवा दिया था। तो ये पूरा पेपर आप देख चुके हैं। इसमें ये वाला जो डायग्राम है आपका आपने देखा होगा, ये कंप्लीट जो सॉल्यूशंस मैंने करा दिया आपको। अब आते हैं हम जो आपको करने हैं सॉल्यूशंस उनके ऊपर, ठीक है। तो देखिए, आपको तो ये पेपर तो करना करना है, ये पेपर आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये वाला पेपर आप कैसे भी देखिए, 2022 का मॉडल पेपर जो है उसको देखना है आपको। और दूसरा एक और आपका जो प्री बोर्ड एग्जाम पेपर 2021-22 का जारी हुआ था, देख लीजिए इस तरह का मिलेगा और उसमें ये पैसेज मिलेगा आपको, today perhaps your only association with the world polio, word polio, word polio यानी कि पोलियो के बारे में ये पैसेज है, और इसका जो पैसेज है इसके भी आंसर्स मैंने सारे बताए हुए हैं, ठीक है। तो इन इसमें दूसरा पैसेज जो है ये ग्रेट पिरामिड ऑफ गीज़ा का है, ये पैसेज ये वाला जो पूरा का पूरा सॉल्यूशन इसमें भी दिया गया है। तो इस क्वेश्चन पेपर को भी ध्यान से आप एक बार ज़रूर देख लेना, बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए ये दो क्वेश्चन पेपर्स जो मैं आपको अभी बताया मैंने, ठीक है। तो इन क्वेश्चन पेपर को आप देख लोगे। अब आते हैं हम इस वाले क्वेश्चन पेपर पे जो अभी हम बात कर रहे थे। तो इस क्वेश्चन पेपर में क्या है और कैसे है, देखिए सबसे पहले ये यहाँ पे आपका जो टोटल क्वेश्चन है सोलह है और total number of printed pages जो है नौ है। हाई स्कूल एग्जामिनेशन रेगुलर 2022 अंग्रेजी विषय, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपका पहला पैसेज वो है the national highway network of India measures over seventy thousand nine hundred thirty four kilometres as of two thousand ten, ये वाला पैसेज है, ठीक है। इसके क्वेश्चंस पूछे गए हैं, यहाँ पर पांच क्वेश्चंस पूछे गए हैं, सभी क्वेश्चंस के आगे जो है इन क्वेश्चंस के लिखे गए हैं नंबर। एक नंबर का ये पहला क्वेश्चन है, दूसरा नंबर का ये क्वेश्चन है, ये आपका जो तीसरा क्वेश्चन इसी पैसेज से ये रहा, चौथा क्वेश्चन ये रहा और पांचवा क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, आपने देख लिया। इसके बाद में देखिए रीड करना ये वाला passage, there are three main groups of oil, animal, vegetable and mineral, ये वाला जो है आपका पैसेज है। और इसके फिर से ये क्वेश्चन है आपके वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। इसके बाद में आपका फिर से राइटिंग सेक्शन जो है शुरू होता है। इसमें जो है आपको नोट मेकिंग करनी है, सूटेबल टाइटल भी देना है, the heart is one of the most vital components of the human body वाला। इसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका you are Rachit Saxena studying in a government higher secondary school Bhind, Application to your principal write करना है सब्जेक्ट चेंज करने के लिए। ये सारे जो क्वेश्चंस आप देख रहे हैं, इन सभी क्वेश्चंस को मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। लेकिन अगर आप चाहते हैं इस पूरे Question Paper को सॉल्व कर दूँ आपके लिए, तो आपका कमेंट और शेयर दोनों चीज़ें जो है चाहिए। और जितना जल्दी आप करेंगे, जैसे आज करते हैं आप शेयर और अपने दोस्तों को बोलते हैं कि जल्दी से जल्द कमेंट करिए, लाइक करिए इस वीडियो को, तो आपके सॉल्यूशन नेक्स्ट डे मिल जाएंगे। अदरवाइज इसका सॉल्यूशन जो है आपको एग्जाम से जस्ट एक दिन पहले मिलेगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन एग्जाम papers के सॉल्यूशंस कितनी जल्दी चाहते हैं, तो आपके ऊपर छोड़ देता हूँ मैं। अगर आप एक्टिव हैं तो आपको पता चल जाएगा। राइट एन ऐसे, ऐसे है great leader, an Indian festival, pollution और साइंस इन एवरीडे लाइफ। और इसके बाद में जो है और पोर्शन इसमें पूछा गया है आपका राइट एन आर्टिकल और paragraph of the following topics, तो importance of English, online education, Swachh Bharat mission और कोविड नाइन्टीन। इसके बाद जो है on the basis of picture आपको एक बताना है फिट एंड हेल्दी का पैराग्राफ डिस्क्राइब करना है इसको। ये वाला भी मैंने करवाया है, आपने अगर एक्टिव है इस चैनल पे तो ऑब्वियस सी बात है सब कुछ करवाया, एक भी क्वेश्चन छोड़ा ही नहीं है जो इस पे पेपर में आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपका ग्रामर सेक्शन है जिसमें आपके क्वेश्चंस हैं, फिलअप्स हैं, इन फिलअप्स को भरना है, ये भी करवा दिए हैं मैंने, ऐसा कोई क्वेश्चन छोड़ा ही नहीं है, ये भी करवा दिया है मैंने। अलग से वीडियो बनाए हैं ग्रामर सेक्शंस के लिए, अलग से बनाया है मैंने आपके जो विजुअल ये एड्स आते हैं इनके ऊपर पैराग्राफ लिखना, अलग से आपके जो ये लेटर राइटिंग है इनके लिए अलग से लेटर राइटिंग का जो वीडियो बनाया हुआ है मैंने, ठीक है। तो ग्रामर सेक्शन के ये बचे हुए पार्ट ये हैं। इसके बाद do as directed के एनी फाइव जो क्वेश्चन हैं वो यहाँ पे आपको छः मिलेंगे, छः में से कोई भी पाँच करने हैं, ठीक है। वन मार्क्स का ईच रहेगा। यहाँ पर चेंज करना है नेगेटिव में, पैसिव वॉइस है। फिर इसके बाद में आपका प्लेस करना है if in place of unless में, और उसके बाद में चेंज करना है प्रेजेंट परफेक्ट में। इसके बाद में आपका नेक्स्ट है रीराइट करना है using unless if in place of if, और उसके बाद में आपको कंबाइन करना है यूजिंग सो that. इसके बाद नाइन्थ जो क्वेश्चन है एनी सिक्स इसमें से करना है जो आपके चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये वाला क्वेश्चन है आपका लेंचो वाला। उसके बाद में डॉटर ऑफ नेल्सन मंडेला का नाम क्या था डॉटर का, ये क्वेश्चन है। इसके बाद में what is meaning of perish का मीनिंग क्या है, ये भी क्वेश्चन करवाया हुआ है मैंने। Which control station did the pilot contact on his way back, ये आपको बताना है। इसके बाद which of these is true about N A, इनमें से एन ए में कौन सा ट्रू था ये बताना है आपको। ये सारे क्वेश्चंस करवाए हैं। How many times did the baker come every day, ये भी करवाया है। In which city did Buddha deliver his first sermon, ये भी मैंने करवाया है क्वेश्चन। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो है read the following extract from the prose. अब आपको ये आपका चैप्टर से प्रोज दिया गया है और इस प्रोज के जो है क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तीन क्वेश्चन हैं, यानी कि एक एक नंबर के तीन क्वेश्चन है ये।
उसके बाद में आपको रीड करना है फिर से आपका पोएट्री सेक्शन से एक क्वेश्चन आया, एक एक नंबर के तीन क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं, तो आप देख सकते हैं तीन क्वेश्चन ये रहे। इसके बाद में ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया थर्टी वर्ड्स में एनी सिक्स को देने हैं, यहाँ पे सात क्वेश्चन है, इसमें से कोई भी छः के आंसर्स आपको देने हैं, ये इंग्लिश आपके चैप्टर से है। इसके बाद में नेक्स्ट जो बारहवां क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया थर्टी वर्ड्स में एनी टू देने हैं, यानी कि यहाँ पे तीन क्वेश्चंस पूछे गए, इनमें से कोई भी दो के आंसर्स आपको देने हैं, दो दो नंबर आपको मिलेगा, यानी टोटल चार नंबर मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका thirteen number, answer any answer the following question in about thirty word, any two फिर से करने आपको तीन दिए हैं, इनमें से कोई भी आपको दो करना है। उसके बाद में चौदहवां जो क्वेश्चन है, answer the following question in about seventy five words any two, यानी कि इसमें से दो करने हैं, तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। पंद्रहवां जो क्वेश्चन है इसमें आपको राइट करना है central idea of the poem a tiger in the zoo about seventy five words, इसमें आपको दो में से एक करना है, ठीक है, और ऑप्शन भी है इसमें, तो आपको एक जो है तीन नंबर का क्वेश्चन इसमें देखने को मिलेगा। और पंद्रहवां जो लास्ट क्वेश्चन है इसमें, सोलहवां जो लास्ट क्वेश्चन है इसमें भी आपका दो में से कोई एक ही करना है। इस तरह से ये आपका इंग्लिश का पेपर है, जिसका आप सॉल्यूशन चाहते हैं तो जल्द से जल्द कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और मैक्सिमम पॉसिबल कमेंट देखते ही और मैक्सिमम पॉसिबल लाइक्स देखते ही इसके सॉल्यूशंस को कर दिया जाएगा। अदरवाइज इसके सॉल्यूशंस जो है आपको एग्जाम से जस्ट एक दिन पहले मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं immediate solution within one day, within two day, तो आप इसको शेयर करिए, अपने दोस्तों को कहिए कि वो जल्द से जल्द कमेंट करें, आप भी खुद कमेंट करिए और दोस्तों के साथ में शेयर करिए। जितना मैक्सिमम शेयर, जितना जल्दी से कमेंट आएगा, जितने लाइक्स आएंगे, उसके बावजूद इसको तुरंत सॉल्व कर दिया जाएगा। आपको जैसे आज आपने सब कुछ शेयर कर दिया और ऑटोमेटिकली मैंने देखा कि हाँ आप लोगों की इसकी रिक्वायरमेंट लग रही है कि हाँ सर ये पूरा कंप्लीट करवा दो सॉल्यूशन, जैसा कि मैंने आपके मॉडल पेपर सॉल्व करवाए हैं, तो इन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स जो है आपको ऑन रिटर्न मिलेंगे बिल्कुल पीडीएफ के साथ में। तो पीडीएफ के साथ में आपको ये पूरा का पूरा जो है सॉल्यूशन इस पूरे पेपर का मिलेगा। ये पेपर आपने देख लिया, मैंने आपको बता दिया। तो ये आपका जो अंग्रेजी का पेपर है, ये पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। High school examination regular 2020-22 English और सब्जेक्ट जो है आपका, ये आपका रीडिंग सेक्शन से जो मैंने बताया। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। और साथ ही साथ जो मैंने बताया एक प्री बोर्ड एग्जाम पेपर ये वाला करना मत भूलना, जिसको मैंने कराया हुआ है today's perhaps only associate association with the word polio वाला, और एक जो आपका मॉडल पेपर करवाया है, ये भी सब कुछ आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो टेंथ क्लास की लिंक है उसके अंदर नीचे की तरफ जा करके सब कुछ मिलेगा आपको। तो ये मॉडल पेपर भी ज़रूर करना है आपको, ठीक है। इसमें देखिए ये वाला पैसेज है, बोर्ड द्वारा जारी किया गया है, इसके सारे आंसर्स भी मैंने दिए हैं, हर चीज़ पूरा कंप्लीट कराया है। इसमें पैसेज के राइट आंसर्स लिखे हैं, आपका जो भी लेटर राइटिंग है वो करवाया गया है, ऐसे राइटिंग है वो करवाया गया है, ठीक है।
उसके बाद में आपका जो विजुअल ऐड है इसके ऊपर भी पैराग्राफ लिखवाया गया है और इसके अलावा ग्रामर सेक्शंस भी सारा कंप्लीट कराया गया है। उसके बाद में आपका जो है do as directed वाला सारा क्वेश्चंस करवाए गए हैं। बुक से जो चैप्टर आते हैं उनके सारे आंसर्स दिए गए हैं, चाहे वो छोटे हों चाहे बड़े हों। आपका ये भी आपके बुक से है, इसके भी क्वेश्चंस के आंसर्स आप देख रहे हैं यहाँ पे दिए गए हैं। ये सारे के सारे सॉल्यूशंस जो हैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये वाला जो Question Paper अभी आपने देखा, ये हाई स्कूल एग्जामिनेशन रेगुलर 2022 इंग्लिश विषय का तीन घंटे का पेपर 80 मार्क्स, और इनमें जो क्वेश्चंस आए हैं आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन रिटर्न में पीडीएफ के साथ में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा अगर आपका कमेंट जो है लाजमी रहता है। क्योंकि अगर आपको वाकई में रिक्वायरमेंट है कि सर हाँ आप हेल्प करिए हमारे लिए, स्टडी मटेरियल को प्रोवाइड करिए विद कंप्लीट सॉल्यूशंस, तो वो हमें जब भी पता चलेगा कि वाकई में आपको रिक्वायरमेंट है या फिर आप नहीं चाहते हैं इसका सॉल्यूशन, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपके लिए पेपर आपको दिखा दिया मैंने, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अपने हिसाब से। और अगर फिर भी कोई स्टूडेंट लगता है जिसको डाउट है कि नहीं सर हम तो आप सॉल्व करके दे दो, हम उससे पढ़ लेंगे, तो आप ज़रूर कमेंट करें और लाइक ज़रूर करें। मैक्सिमम लाइक्स और मैक्सिमम कमेंट्स के बाद में इसको इमीडिएट सॉल्व कर दिया जाएगा विद इन आपको जैसे आज आ, अगर आप कमेंट कर देते हैं, सपोज़ करिए पूरे के पूरे कंप्लीट कमेंट्स मेरे को देखने को मिलते हैं या फिर मैक्सिमम लाइक्स देखने को मिलते हैं, तो इस Question Paper का नेक्स्ट डे सॉल्यूशन जो है आपके सामने होगा विद रिटर्न पैराग्राफ, ठीक है। और आपको पीडीएफ भी दे दूंगा इसका पूरा का पूरा आंसर के साथ में, क्वेश्चन विद आंसर पीडीएफ के साथ में, जैसा कि मॉडल पेपर का आपको पीडीएफ दिया गया था उसी तरह से इसके भी पीडीएफ दे दिए जाएंगे इस सारे के सारे Question Paper का। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को आप ज़रूर अब तक शेयर कर चुके होंगे अपने दोस्तों के साथ में, तो इन वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। मैं ये नहीं कहूँगा कि इस पेपर में से कितने क्वेश्चंस आएंगे नहीं आएंगे, मैं बिल्कुल भी इस बात को नहीं कहूँगा, लेकिन इस पेपर को देख करके मुझे थोड़ा सा आपके जो है बोर्ड एग्ज़ाम की सारे के सारे जो है papers का पैटर्न और पे बिल्कुल सेम टू सेम वही पेपर जो है उसी टाइप का है, ये देखने में लग रहा है। और इससे ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बताऊंगा कि ये पेपर कहाँ से कैसे आया है, किसने भेजा है, किस ज़िले से आया है। तो, तो यहाँ पर जो ये पेपर देख रहे हैं आप, इनके सॉल्यूशंस अगर चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको जो है इसके कंप्लीट सॉल्यूशन एवरी एक भी पार्ट नहीं छोड़ूंगा, इसका और पार्ट से लेकर के मेन पार्ट तक सारे करवा दूंगा। और आपके जो दूसरे अदर विषय के जो Question Papers हैं, अगर वो हमारे पास अवेलेबल हो पाते हैं तो उनको भी हम इसी तरह से आपको वीडियो के थ्रू बताएंगे। तो आशा करता हूँ अभी तक आपने शेयर कर दिया होगा, लाइक कर दिया होगा और दोस्तों को ही बोल दिया होगा कि जल्द से जल्द कमेंट करिए सॉल्यूशन के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।